Hawkeye के दोनों एपिसोड देखने के बाद में एक क्वेश्चन मेरे मन में आ रहा है कि एक्चुअली में इस शो का मेन विलन कौन है। जितने भी डिज्नी प्लस के शो अभी तक हमने देखे हैं ना, यानी marvel वाले, उन सब में जो विलन था ना वो बिल्कुल एंड में रिवील किया गया। वांडा विजन के एंड में पता चला कि एगता ही थी ऑल अलोंग। साथ साथ फाल्कन द विंटर सोल्जर के एंड में पता चला कि जो एक तरह से मेन बंदा था ना वो थी हमारी शरण कार्टर। बात करें लोकी की, तो लोकी के तो बिल्कुल लास्ट एपिसोड्स के अंदर ही हमें पता चला कि एक्चुअली में इन सब के पीछे था कैंग द कॉन्करर। तो hawkeye के अंदर भी ये चीज फॉलो की जा सकती है और शायद दो एपिसोड निकालने का यही मतलब था, ताकि आप लोगों को ये बताया जा सके कि हम दो एपिसोड आपको दिखाने वाले हैं, लेकिन आपको ये नहीं बताने वाले हैं कि विलन कौन है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कौन कौन विलन हो सकता है इस शो का, और मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से वो कैंडिडेट हैं, तो ध्यान से सुनना। फर्स्ट कैंडिडेट की बात करें तो वो है ट्रैक सूट माफिया। अब ट्रैक सूट माफिया आपने ऑलरेडी देख लिया दोनों एपिसोड के अंदर, वो किस तरह से हमारी kate bishop और hawkeye के पीछे आ रहे हैं उनको मारने के लिए। सेकंड एपिसोड के एंड में हमें पता चला कि इनकी लीडर है एको, और हाँ कॉमिक्स में जैसे एको डेफ थी ना, इस शो के अंदर भी वो डेफ होने वाली है। तो आपने देखा कि किस तरह से ट्रैक सूट माफिया की जो लीडर है वो एको है। तो क्या इससे ये चीज प्रूव हो जाती है कि इस शो का मेन विलन एको है? इसका मतलब है नहीं। एको एक ऐसी कैरेक्टर है जो कि शुरुआत में आपको विलन लग रही होगी, बट आपको पता है कि आने वाले फ्यूचर के अंदर एको की खुद की डिज्नी प्लस की सीरीज आने वाली है। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं ये एक विलन कैंडिडेट नहीं हो सकती और एंड में ये हीरो ही बन जाएगी। और ये बात हमें ऑलरेडी पता है कि ये बहरी है और hawkeye जो है वो भी बेचारा बहरा हो रहा है, तो दोनों की कंपेटेबिलिटी शायद बन सकती है, ये उसको सिखा भी सकती है बहुत कुछ करना। तो हाँ, एको को अगर आपको लग रहा था कि एको विलन है तो वो नहीं है। दूसरे कैंडिडेट की बात करें तो वो है swordsman. अब आपको पता है कि जो हमारा आर्मांड था उसको किसने मार दिया? kate bishop ने सीधा नाम लगाया swordsman के ऊपर, क्योंकि इसको एक तरह से तलवार चलानी आती है। जो आर्मांड था उसको तलवार से मारा गया था। दोनों बातों को जोड़ें तो आपको पता चलेगा कि हाँ, आर्मांड को मारने वाला शायद swordsman ही था, उन सबके पीछे swordsman है। लेकिन मुझे लगता है कि marvel स्टूडियो इतनी जल्दी ये चीज नहीं दिखाने वाला। और अगला कैंडिडेट है इसके अंदर, वो है हमारी येलेना बेलोवा। अब आपको पता है ब्लैक विडो अगर आपने देखी होगी, चाहे टेलीग्राम पे देखी हो चाहे डिज्नी प्लस पे देखी हो, आपको एंड में पता चल गया होगा कि किस तरह से जो वैलेंटीना एलेग्रा है ना वो आई थी हमारी येलेना के पास में और उसने बोला था कि रोनिन जो है वो एक्चुअली में hawkeye है और इसकी वजह से तुम्हारी बहन मरी है, जाओ इसको पेलो। तो इसका मतलब क्या है? आपको पता है कि इस सीरीज के अंदर हमें येलेना बेलोवा देखने को मिलेगी, फ्लोरेंस प्यू देखने को मिलेगी, और शायद इन सब के पीछे फ्लोरेंस प्यू हो सकती है और मेन विलन फ्लोरेंस प्यू हो सकती है। बट क्या आपको ऐसा लगता है कि वो येलेना को मेन विलन बनाएंगे? The answer is no. तो अगर बात करें इस शो के मेन विलन की, तो मुझे लगता है इस शो का जो मेन विलन है ना वो है केट की माँ, यानी कि एलेनॉर बिशप। जी हाँ, अब जब वो बात कर रही होती है इस बुड्ढे से, तब वो बताती है केट को कि मुझे धमकी दे रहा है, बट हमें सुनाई नहीं देती है उसकी आवाज, तो हमें कैसे पता वो धमकी दे रहा है। ऐसा हो सकता है वो ये बताने वाला हो कि तुम्हारे राज में रिवील कर दूंगा, तुम्हारी बेटी के आगे तुम्हारे सामने जो चिट्ठे हैं वो सब खोल दूंगा, लेकिन वहां पर उसकी डेथ हो गई। तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं कोई रीजन है एलेनॉर बिशप के पास उसको मारने का। और मुझे लगता है कि कॉमिक्स के अंदर जैसे एलेनॉर बिशप क्या थी, कॉमिक्स के अंदर उसका नाम था madame masque, जो कि एक बहुत ही अच्छी हैंड टू हैंड फाइटर थी, बहुत अच्छी गन चला सकती थी। सेम उसी तरह की चीजें इस शो के अंदर कंटिन्यू की जा सकती हैं।
कॉमिक्स के अंदर हुआ क्या था? कॉमिक्स के अंदर जो केट के फादर है ना, वो जिंदा थे और केट की मां मर गई थी, और एक केट के जो फादर थे वो एक तरह से बुरी चीजों में पड़ गए थे। अब हो सकता है शो के अंदर अलग तरीके से दिखाया जाए, यानी उल्टा करके दिखाया जाए, तो हो सकता है यहाँ पे उसके फादर मार दिए हो, आपको पता ही है, और जो उसकी माँ है वो विलन बन जाए। कॉमिक्स के अंदर दो तीन चीजें ऐसी भी थी जो कि यहाँ पे डिफरेंट करके दिखाई गई है। जैसे जब हमारे kate bishop और hawkeye की मीटिंग होती है ना, तो कॉमिक्स के अंदर जो हमारा hawkeye था वो एक तरह से रोनिन की कॉस्ट्यूम में था, लेकिन शो के अंदर क्या हुआ, जो kate bishop थी वो रोनिन की कॉस्ट्यूम में थी, यानी हाँ अगेन उन्होंने स्विच करने की कोशिश की। तो ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे वो विलन वाले रोल्स को भी स्विच कर सके। लेकिन एक कैंडिडेट और है जो कि हमारे सामने आता है विलन बनकर, और वो है kingpin. मुझे लगता है कि जो वीरा फरीमा का कैरेक्टर है यानी कि एलेनॉर बिशप, उसके पीछे कोई और बंदा है जो कि अच्छे तरीके से काम कर रहा है। डेयरडेविल के लास्ट सीजन में हमने देखा था कि डेयरडेविल बोलता है हमारे एक तरह से kingpin को कि बिल्कुल भी किसी के सामने मत आना, छुप जाओ, चले जाओ, ऐसा मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा। ऐसा हो सकता है कि वो बिहाइंड द सीन में रहकर काम कर रहा हो, क्योंकि एक कोयले को कितना भी धो लो वो कोयला ही रहेगा। तो मुझे लगता है इन सब के पीछे हो सकता है kingpin. रूमर्स की बात करें, लीक्स की बात करें, तो ये तो बात मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दी थी कि शो का जो मेन विलन है वो kingpin होने वाला है। काफी लोगों को लगा था ऐसा नहीं होने वाला है, यहाँ तक कि विंसेंट डेनाफ्रियो ने ट्वीट करके ही बोला था ये शो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। इसका मतलब है कहीं ना कहीं बिहाइंड द सीन कुछ तो चल रहा है। आपको ये बात ऑलरेडी पता है कि जो हमारे नेटफ्लिक्स के कैरेक्टर है जैसे चार्ली कॉक्स एज डेयरडेविल, हमारे विंसेंट डेनाफ्रियो एज kingpin और पनिशर वाले जॉन बर्थॉल, ये तो वापस आने ही वाले हैं। तो हाँ, इस बात के चांसेस हैं कि शो का जो मेन विलन है वो है kingpin, और मुझे लगता है कि kingpin ही होने वाला है। बाकी सारे कैंडिडेट तो मैंने आपको बता ही दिए। तो गाइज आप कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना कि आपके हिसाब से इस शो का मेन विलन कौन हो सकता है। अभी तो मुझे खुद नहीं पता है कौन होने वाला है, शायद एपिसोड 4 के एंड में हमें रिवील करके बता दिया जाएगा कि इस शो का मेन विलन कौन है। जी हाँ, सुनने में ये आ रहा है कि उसके एंड के पोस्ट क्रेडिट सीन में ना जो एपिसोड 4 होगा उसके अंदर आपको विंसेंट डेनाफ्रियो देखने को मिलेंगे एज kingpin. और बहुत सारे रूमर्स ये आ रहे हैं कि उनको फैट सूट पहनाया जाएगा, सीजीआई की जाएगी और कॉमिक एक्यूरेट kingpin बनाने की कोशिश की जाएगी, जहां पर kingpin बहुत छोटा होता है, उसकी बॉडी बहुत बड़ी होती है। Personally I hate this idea, but अगर mcu वाले कर रहे हैं, marvel वाले कर रहे हैं, फाइगी भैया कुछ कर रहे हैं, तो सोच के ही कर रहे होंगे। कमेंट सेक्शन में मुझे बताना जरूर कि आपको ये थ्योरी कैसे लगी। Thank you so much for watching this video guys. मैं हूं sachin nigam, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो के अंदर। Bye guys, take care, love you all and have a great amazing day.